नेता प्रतिश वक्त तो जूट के सबसे बड़े सोधागर है पता नहीं क्या-क्या बोलते रहते हैं नेने नाम खोशते रहते हैं जैसे कि जूट की पेसडी कर रिखी है इसलिए बीजी के का नाम बड़ी जूटी पार्टी होना चाहिए पता नहीं कहां से कभी ट्वालेट की बाद करते जो कई हैं ही कभी बोलते खेल टैक्स है अब सबसे बड़े जूटे पर जूट का टैक्स लगना चाहिए सबसे ज्यादा जूट अगर किसी ने बोला तो नेता प्रतिपक्ष ने बोला है 25 लाग लोग परिवार हमाचल प्रदेश में रहते किसी के पास आज त प्रढ़ानमंत्री इस को बोलते हैं देश के प्रढ़ानमंत्री जी को जो फीड़वैक देते हैं थिट फीड़वैक में सोच permissions की किस परकार की यह बात कर रहे हैं हमाचल प्रदेश की जनता पर आसं तक कोई टैक्स नहीं लगा जी बीस समीनें से हमारी कर देते हैं अगर हम किसी चीज को सही करने की दिशाम में बिवस्ता परिवक्तन कर रहे हैं तो उसको ऐसा शो करते हैं कि हमारी स्थिति ठीक नहीं होती तो ऐसे बैट लगने थे होस्पिटल में लेटेस्ट टेक्नॉलजी आनी थी तो यह चीजे कहे कर वो जनता का ध्यान रा है जो हमारी संपधा को पिछली भारतिय वर जनता पार्टी की सरकार ने जो जनता हमाचल परदेश की जनता की संपधा है उसको लूटा और लूटाया है उसको हमारी सरकार ठीक कर रही है हमाचल की जनता के